नमस्कार, BMC चुनाव आने के पहले उद्धव सिवसेना, शरत पबार और कॉंग्रेस की हालत बहुत ही जादा खराब है और यह हालत इस कदर खराब हो चुकी है कि वह आने वाले चुनाव में पूरी तरीके से हारने वाले हैं दोस्तों आज आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि कैशे शरत पबार को सारे पाटी, विधायक, बहुत दिनों के रिस्ते जो तार-तार हो रहे हैं, तूट रहे हैं और शरत पबार कुछ कर नहीं पा रहे हैं आने वाले समय में राजनिती हलचल में यही चीज निकल करके सामने आ रही है कि शरत पबार पूरी तरीके से चकना चूर होने वाले हैं उद्धो ठाकरे को जिस तरीके से भरोसा है प्रकास अंबेडकर के उपर उनके रिस्तों में दरार आ चुकी है कॉंग्रेस धोखा दे रही है शरत पबार को ये भी आप जानते हैं आपको या बता दें कि कॉंग्रेस शिंदे गुट में भी शामिल हो रही है आने वाले कुछ दिनों में 20 से 22 विधायक शिंदे गुट में शामिल होने वाले हैं तो अब जानिये कि एक बड़ा जटका NCP को लगा है और शिंदे गुट बहुत ही अग्रसर है चुनावी दोरे को ले करके और इस चुनावी दोरे में पूरी तरीके से पीछे हो गई है हारती हुई जा रही है सरत पबार दोस्तों आपको बताएं कि ठाने में NCP को बड़ा जटका लगा है ठाने के वरिष्ट NCP नेता और पुर्व नगर सिवक हनमंत जगदाले ने NCP छोड़ दी है और शिंदे गुट में शामिल हो गए है उनके साथ ठाने नगर पाली का वाद नमबर च्छा के सभी चार पुर पुर्व नगर सिवक NCP छोड़ कर शिंदे समू में शामिल हो गए है यह इंटरी मुख्यमंत्री एकना शिंदे की मौजूदगी में की गई है दोस्तों बहुत बड़ा जटका लगा है NCP को दिल्चस्व बात यहा है कि सिवई नगर के दिवंगत पुर्व नगर सिवक सु दमदार प्रदर्सन किया दोस्तों बड़ी खबर बताएं कि यहां इंटरी सेरिमनी आजशाम 6 बजे ठाने के लच्मी पार्क सर्वीस रोड में हुए कारिकरम में हुई है और पुर्व परसदों के शिंदे समू में शामिल होने से माना जा रहा है कि ठाने में NCP को आगामी चुनाओ के मद्दे नजर बड़ा जटका लगा है अब आपको बताएं कि हनमत जगडाले विधायक जीतेंद्र आवाड के कटर समर्थक माने जाते हैं इसलिए उनका शिंदे गुट में शामिल होना NCP के लिए बड़ा जटका माना जा रहा है दोस्तों अब बड़ा मामला यहां आ चुका है कि NCP के विधायक शिंदे गुट में सामिल तो हो रहे हैं लेकिन अब NCP के विधायक कॉंग्रेस में जा करके शामिल हो रहे हैं यह अपने आप में बहुत बड़ी बात है और बहुत बड़ा जटका है NCP को इससे कहीं न कहीं NCP को ऐसा जटका लगा है जि प्यास भी उनको लगी है लेकिन वो पानी नहीं पीश सकते हैं और ना कुवां के पास जा सकते हैं मतलब साप है मतलब अपनी इज़त भी देखनी है राजनिती भी इनको बचाना है लेकिन इनके विधायक इनको छोर करके जा रहे हैं तो अस्तिती बहुती जादा गंभिर होती हुई जा रही है दोस्तों शरत पवार की और तनाव वो बढ़ता ही जा रहा है क्योंकि राजनिती का समय जो है वो तो बढ़ता ही जा रहा है BMC चुनाव 2024 के चुनाव है और दोनों चुनाव सिर्प है और ऐसी सिती में कैसे शरत पवार अपने आपको साबित कर पाएंगे कि एक अच्छा राजनितिक विसेसंग्य संकट मोचन इनसे हर लोग सलाह लेने आते हैं लेकिन आज इनका खुद राजनिती करियर पूरी तरीके से चौपट है संकट में है तो वो अपनी तो सुरक्षा कर नहीं पा रहे हैं दूसरे की सुरक्षा क्या करेंगे एक तरफ ठाने में एनसेपी का बड़ा गैप है दोस्तो पिछले कुछ दिनों में एनसेपी से सिवसेना के सिंदे गुट के कई नगर सेवक अजी पुर्व नगर सेवक मुख्यमंत्री एकनाश शिंदे के सिंदे गुट में शामिल हो गए हैं ये भी बड़ी खबर है ऐसे बहुत बड़ा जटका है दोस्तो ये एनसेपी को पुने जिले के कई एनसेपी कारिकरता कॉंग्रेस में शामिल हो गए हैं ये अभी अभी तगरा जटका मिला एनसेपी को विधायक संगराम थोपे के नेत्रित्र में कई कारिकरताओं ने कॉंग्रेस में शामिल होकर एनसे भूमी में शुडू हुआ लिक NCP के लिए बरा जटका माना जा रहा है इससे यह देखा जाएगा कि अगामी जीला परिसद पंचायत समीती चुनाव में कॉंग्रेस की ताकत में इजाफा हुआ है इस बीच कुछ दिनों पहले राज के पुर्व मंत्री विजय बाप्पू सिवतारे के नेतित्र में इंदापूर तालुका में बरामती लोकसभा, करमाला, सोलापूर से NCP और उद्धो ठाकरे के सिवसेना समूह के कई पदाधिकारी बाला साहब की सिवसेना में शामिल हो कि अब पूने के भोर तालुका के भावे खाल में आयोजित कारेकरम के दोरान विधायक संग्राम थोपटे सहित दाधी पुर्व सरपंच उप सरपंच ग्राम पंचायत सदस्य और अन्य कारेकरताओं सहित 91 लोग, दोस्तो बरिखवर 91 लोग कॉंग्रेस में शामिल हो गए प्रवेस करने वालों में अधिकांस जो बताय जा रहे हैं वो NCP कारे करता हैं, जो आरोप लगा हुआ है शरत पवार के उपर की उद्धो की सिवसेना को खतम करने का पूरा जो दाइत्व है वह शरत पवार को ही दिया हुआ था, अंदर ही अंदर शरत पवार उद्धो ठा ठाकरे की सिवसेना को खतम कर रहे थे, या बड़ा आरोप लगा हुआ था दोस्तो शरत पवार के उपर, आपको ये भी कहें कि कहते हैं कि कर बुरा तो हो बुरा और कर भला तो हो भला, अगर शरत पवार ऐसा चाहते थे या ऐसा उन्होंने करने की कोशिश की थी, तो उद लेकिन दोस्तो उद्धो ठाकरे की स्थिती, मनस्थिती, परिस्थिती दोनों खराब हो गई, लेकिन अब सवाल यह खरा होता है कि जो आरोप लगा शुआ था शरत पवार के उपर, कि इन्होंने उद्धो की सिवसेना को खतम कर दिया है, मुंबई के मुख्यमंत्री के पारसद, सांसद, सब शिंदे गुट में शामिल हो रहे हैं, नहीं तो कॉंग्रेस में शामिल हो रहे हैं, तो वह भी संतुष्टी से नहीं हैं, वह भी खुश नहीं हैं, और उनके विधायक भी आप लोगों को पता होगा कि जेल के सलाखों के पीछे जाने के लिए तयार ह इनफोर्समेंट डैरेक्टरेट कारवाई कर रही है धोकाधरी मामले में मनी लॉन्डरी मामले में तो शरत पवार की भी हार निश्चित है जिस तरीके की उनकी हरकत है आने वाले समय में उनकी इस्थिती और भी जादा खराब होती हूँ जा रही है